बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। England World Cup 2023 का Semi-final खेल सकता है, England Semi-final में पहुंच जाएगा। अब ये बात सुन के आप कह रहे होंगे कि यार क्या बहकी बहकी बातें कर रहे हो आप, England तो अफगानिस्तान से हार गया, वो कैसे World Cup 2023 का Semi-final खेल जाएगा। तो ये मैं नहीं कह रहा, ये कह रहे हैं England के पूर्व कप्तान माइकल वॉन, जो लगातार आप देखेंगे कि ट्विटर पर तमाम रिएक्शन देते रहते हैं। अब एक्स हो गया, वहां पर भी वो उसी तरीके से रिएक्शन देते हैं। जब ट्विटर नाम हुआ करता था तो उन्होंने भी एक ऐसा ही रिएक्शन दिया है। तो सबसे पहले आपको वो ट्वीट दिखाता हूं, फिर आगे बात करेंगे। तो अगर आप वो ट्वीट देखेंगे उनका, माइकल वॉन का, तो उसमें लिखा है कि England in the World Cup semis. अब ये ट्वीट इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि आप यहाँ तारीख देखिए, 15 अक्टूबर 2023 को ये ट्वीट हुआ था और ठीक उसी समय पर आपने देखा कि अफगानिस्तान ने England को World Cup में हरा दिया और ये बड़ा एक अच्छा मुकाबला हुआ। आप देख सकते हैं स्कोर कार्ड, किसी को उम्मीद नहीं थी इस मुकाबले में कि अफगानिस्तान कुछ ऐसा कर देगा, England को भी उम्मीद नहीं थी, लेकिन हुआ ऐसा ही और ये अपसेट रहा इस World Cup का। आगे कितने अपसेट होंगे वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन इस मुकाबले के बाद ये जो ट्वीट आया है वो खास है क्योंकि World Cup Semi-final कैसे खेल लेगा England. स्टार्टिंग में ही अफगानिस्तान से हार गया, आगे जो उनका सफ़र है वहाँ पर मुश्किलें दिख रही है। England के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी इसलिए नहीं खेल रहे हैं, उनके साथ इस World Cup में कुछ चोटिल हैं और कुछ साथ हैं तो वो फिट होने का इंतजार कर रहे हैं और कुछ इंपॉर्टेंट है तो वो टीम में जगह नहीं बना पा रहे हैं। ऐसे में आगे आपको दिखाते हैं कि World Cup में England की आदत कैसे बन गई है, एक तरह का रिवाज कैसे बन गया है कि वो कुछ छोटी टीमों के सामने बड़ा ख़राब प्रदर्शन करता है और हार जाता है। और अगर आप कहें कि England नहीं जी एक टीम के सामने हार जाता है लेकिन World Cup में बड़ा अच्छा प्रदर्शन करना, तो ऐसा भी नहीं है। 2011 World Cup जीता नहीं है England, 2015 जीता नहीं है, 19 में जाके जीता है, 15 में तो यार इवन उनकी हालत बड़ी ख़राब थी। तो आप ये देख सकते हैं कि जो बिगेस्ट अपसेट है England के लिए World Cup में, आप 2011 में देखिए आयरलैंड से हार गया था, 2015 में बांग्लादेश से और 2023 में अफगानिस्तान से। अब इसके अलावा हम आगे बढ़ेंगे तो इस World Cup में अगर हम England की बात करें तो अभी तक इन्होंने तीन मुकाबले खेले और England की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? कमजोरी ऐसा तो है नहीं कि उनके पास जो खिलाड़ी हुआ करते थे पहले बहुत अच्छे थे, अचानक ही बहुत ख़राब हो गए, लेकिन England के लिए चीज़ अब यहाँ पर World Cup में ये आ गई है कि स्पिन के सामने थोड़े फंसते हैं उनके खिलाड़ी और स्पिन के सामने बहुत खिलाड़ी फंसते हैं। England ऐसी टीम नहीं है जो स्पिनर्स के सामने फंस रही है, लेकिन क्या ये अपनी इस कमजोरी को ठीक कर सकते हैं? क्या है इनके पास वो चीज़ कमजोरी सुधारने वाली? तो अगर आप तीन मैच के बिना पर ही जज करेंगे England को, बहुत जल्दी हो जाएगा। ये सैंपल साइज मैं कहता हूँ छोटा है, मैं मानता हूँ, लेकिन अगर उस हिसाब से भी आप देखें तो तीन मैचों में तकरीबन इनके 28 विकेट गिरे। एक मैच में तो ऑल आउट ही हो गया अफगानिस्तान के खिलाफ, उससे पहले इनके नौ नौ विकेट गिरे थे।
और इसके अलावा अगर आप देखेंगे कि पेसर्स के सामने England के बल्लेबाज कितनी बार आउट हुए, तो 10 बार आउट हुए इन तीन मैचों में, और 18 बार स्पिनर्स के सामने आउट हुए हैं। तो 18 विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं, 10 विकेट पेसर्स ने लिए हैं, तो 28 विकेट टोटल गिरे हैं तीन मैच में। हालांकि अगर आप अफगानिस्तान के खिलाफ देखें तो भाई वहाँ स्टार्ट भी बड़ा अच्छा मिला उनके पेसर्स को, अफगानिस्तान के पेसर्स को नवीन ने बड़ा अच्छा बॉल डाला, लेकिन बाद में स्पिनर्स आए और निपटाते गए वहाँ पर England के बल्लेबाजों को। अगर अब आगे एक और मैं आपको ग्राफिक्स दिखाऊंगा जिसमें आपको World CUP में स्केड्यूल पता चलेगा England का, तो वहां आप देखेंगे कि अहमदाबाद में तो न्यूजीलैंड से खेलना था, खेल लिया, बांग्लादेश से खेलना था, धर्मशाला में वो खेल लिए, दिल्ली में अफगानिस्तान से आप हार ही गए हो, मुंबई में आपको साउथ अफ्रीका से खेलना है, वो साउथ अफ्रीका की टीम जिसके पास है स्पिन डिपार्टमेंट में ऐसे गेंदबाज जो परेशान कर सकते हैं England को। जैसे कि साउथ अफ्रीका के लिए आप देखेंगे कि वहाँ पर केशव महाराज हैं, शमसी हैं, इवन ज़रूरत पड़ने पर मार्करम भी बॉल कर देते हैं। हालांकि मुंबई में कितना हेल्प मिलेगा वो वक्त बताएगा, लेकिन उसके अलावा बेंगलुरु में श्रीलंका से खेलेंगे। हालांकि बेंगलुरु का जो ग्राउंड है वहाँ भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर रन बनते हैं, पर श्रीलंका के पास है स्पिनर्स। इंडिया के खिलाफ लखनऊ में मुकाबला है, लखनऊ का विकेट भी अगर आप देखेंगे वहां पर मदद मिलेगी, और इंडिया का तो स्पिन डिपार्टमेंट आपको बढ़िया दिखाई देगा, वहां पर कुलदीप यादव है, रविंद्र जडेजा है। तो इस तरीके से अभी आगे का जो सफ़र है England के लिए वो इतना आसान नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में ही ये अफगानिस्तान से हार गए हैं। अब यहाँ पर England के लिए ज़रूरत क्या है? England के लिए सबसे बड़ी चीज़ यह है कि Ben Stokes कब से खेलना शुरू करेंगे। आप अगर Ben Stokes का ओडीआई करियर देखेंगे, अगर हम देखें तो ऐसा नहीं है कि Ben Stokes ने बहुत बड़ा रिकॉर्ड बना रखा है कि बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे हैं कि ज़रूरत ही बन जाते हैं, लेकिन वही बात आ जाती है जब इंपॉर्टेंट जगह, इंपॉर्टेंट पोजीशन में कोई ऐसा बल्लेबाज जो समझे सिचुएशन को, वो करते हैं Ben Stokes, वो खेलते हैं उस तरह के इनिंग। 108 मैच खेले हैं, इकतीस सौ उनसठ रन है, तकरीबन साढ़े चालीस का इनका एवरेज है, 400 है, 50 इनके 22 है। ऐसा बहुत आपको अव्वल एवरेज नहीं नजर आएगा या फिर ऐसा रिकॉर्ड, लेकिन इंपैक्टफुल इनिंग्स जो खेल जाते हैं ना ये इंपॉर्टेंट जगह पर, और प्रूवन मैच विनर है। आज Ben Stokes टीम में होते हैं तो सामने वाली टीम घबराती है, ये सच है। अगर आप कहें कि Ben Stokes के आने से क्या बदलेगा, तो जहां तक समझ में आया है कि मिडिल ऑर्डर जो England का है, जैसे स्पिनर्स आते हैं वहां पर वो फंसने लगती है। जो रूट हैं अच्छा स्पिन खेलते हैं, लेकिन फिर वो अभी तक करके क्या गए हैं, वो स्पिनर्स के सामने तो फेल ही नजर आए हैं ज़्यादातर। ऊपर से आप हैरी ब्रुक, वो भी स्पिनर्स के खिलाफ परेशान होते हैं। आप कहेंगे कि अफगानिस्तान के अगेंस्ट रन मारे हैं उन्होंने, लेकिन तब भी आप कहेंगे कि कमजोरी है और अच्छा स्पिनर होगा तो वो पकड़ लेगा। तो अगर आप Ben Stokes का रिकॉर्ड देखें, यानी कि आप देखें कि किस तरीके से वो प्रदर्शन करते हैं वनडे क्रिकेट में जब बैटिंग करने आते हैं, तो पेसर्स के सामने तकरीबन उन्होंने तिरासी पारियां खेली है, एवरेज उनका उनतालीस दशमलव छह आठ का है, थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स एट का, और सैंतालीस बार वो आउट हुए हैं पेसर्स के सामने। अगर आप इसके अलावा स्पिनर्स के खिलाफ उनका परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पर थोड़ा बेहतर स्पिनर्स को खेलते हैं Ben Stokes.
अस्सी पारियां खेली है, तकरीबन इनका तिरालीस का औसत है, बयालीस दशमलव नौ छः, तो तिरालीस मानिए। उनतीस बार आउट हुए हैं, तो पेसर्स के मुकाबले स्पिन के सामने ये कम विकेट फेंकते हैं और आप जानते भी हैं कि Ben Stokes स्पिन के खिलाफ अच्छा खेलते हुए नजर आते हैं। अब और कौन से ऐसे खिलाड़ी हो सकते हैं जो स्पिनर्स को अच्छा खेलते हैं, तो अगले खिलाड़ी की तरफ जाएंगे, वो है मोइन अली। मोइन अली का भी आप करियर देख के कहेंगे कि जी ये तो ऐसा नहीं है कि बहुत तगड़ा एवरेज नज़र आ रहा है, क्योंकि एक सौ तैंतीस इनिंग खेली है, बाईस सौ इकहत्तर रन है, तकरीबन इनका चौबीस दशमलव छः आठ का औसत है, तीन सौ हैं, पचास इनके छः हैं। लेकिन फिर बात वही कि मोइन अली स्पिन अच्छा खेल लेंगे। मोइन अली को इंडिया में खेलने का आइडिया है, हमने इनको देखा है कि आईपीएल में भी ये बड़ा खेल के गए हैं और इंडिया में इन्होंने टूर भी England के साथ बहुत किए हैं, तो वहाँ पर ये अच्छा स्पिन खेलते हैं। अगर आप इनके और आंकड़े आगे देखेंगे कि कैसे ये पेसर्स के खिलाफ खेलते हैं, तो निन्यानवे पारियां इन्होंने पेसर्स के खिलाफ वनडे में खेली है, तकरीबन इनका छब्बीस दशमलव छः सात का औसत है, पचपन बार ये आउट हुए हैं। लेकिन जब ये स्पिन के सामने आते हैं तो अगर आप इनके स्पिनर्स के खिलाफ आंकड़े देखें तो पचहत्तर पारियां खेली है, बाईस दशमलव नौ सात का एवरेज है, पैंतीस पारी आउट हुए हैं, तो कम आउट हुए हैं अगर आप स्पिनर्स के सामने देखेंगे। हालांकि यहाँ पर पारियां भी कम हो जाती है, लेकिन उस हिसाब से भी अगर आप कंपेयर करें तो थोड़ा पेसर्स के खिलाफ अगर देखें तो वहाँ पर आउट ज़्यादा ही होंगे, स्पिनर्स के खिलाफ थोड़े कम। और आपको पता है कि मोइन अली खेल लेते हैं स्पिन अच्छी, और ये बात England भी जानता है, लेकिन England इनको फिट कहाँ करेगा। अब सैम करन इस टीम में है, सैम करन को लेकर England के आगे क्या प्लान्स है, सैम करन को किस तरीके से England देख रही है, क्योंकि सैम करन का परफॉर्मेंस उस तरीके से आ नहीं रहा, उनकी जगह पर क्या मोइन अली को खिलाया जा सकता है और फिर कुछ और बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं गेंदबाजी लाइनअप में भी England के। अब ये तो वक्त बताएगा कि क्या सोचता है England. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आ जाती है कि जब मोइन अली फिट हैं, आप उनको खिला सकते हैं तो खिला लीजिए, क्योंकि ये ऐसे खिलाड़ी हैं आपको बॉल भी कर कर देंगे और जहां पर आपको देखेगा कि स्पिन फेवर कर रहा है तो वहां पर आपको अच्छा ये स्पिन भी करके देंगे। इसके अलावा Ben Stokes, इनकी तो भाई सारी बात आ जाती है फिटनेस पर, उस पर हमारी नज़र है ही। जैसे ही इनकी फिटनेस पर कोई अपडेट आएगी या फिर आप देखेंगे कि मैच में खेल रहे हैं, क्योंकि कुछ जगह हमने देखा कि तीसरे मैच में खेल सकते हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, वहाँ वो खेले नहीं, चौथे मैच में मैं भी खेल लें, उस पर कुछ अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको Sports Tak पर बताएंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो England के साथ अभी चल रही है, लेकिन आगे के जो मुकाबले हैं वो England के लिए इतने आसान नहीं हैं। तो पता नहीं माइकल वॉन जो कह रहे हैं कि England सेमीज में पहुंच सकता है, वो किस बिना पर कह रहे हैं, कहीं किसी और England टीम की तो बात नहीं कर रहे कि कोई और किसी दूसरे टूर्नामेंट में England की टीम खेल रही है, क्योंकि साफ साफ उन्होंने क्रिकेट भी नहीं लिखा है वहाँ पर। तो ऐसा भी हो सकता है कि England की टीम किसी और Semi-final की बात कर रहे हों, लेकिन इस World Cup के Semi-final में England की टीम अगर इसी तरीके से स्पिन खेलती रही तो फंस जाएगी, क्योंकि अभी आप देखेंगे जैसे जैसे मुकाबले आगे बढ़ेंगे तो उन्हें और स्पिनर्स अच्छे खेलने को मिलेंगे। तो आप लोगों को क्या लगता है England की टीम का क्या होगा आगे चलकर, और Ben Stokes मोइन अली के आने के बाद हालात बदल जाएंगे या फिर England की टीम में कुछ ऐसी कमजोरियां हैं जो ठीक नहीं हो सकती है? तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजा दीजिए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे होंगे तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।